नई दिल्ली ने तय कर लिया है कि जम्मू कश्मीर के नए director general police Nalin Prabhat होंगे। इस समय जम्मू कश्मीर पुलिस के DGP हैं आर आर स्वैन। इंटेग्रिटी को लेकर विपक्ष के लोग भी कहते हैं कि इनकी इंटेग्रिटी पर सवाल नहीं खड़े किए जा सकते हैं। DGP R R Swain Jammu Kashmir के DGP केवल 11 महीने के लिए रहे, केवल 11 महीने के लिए रहेंगे। सितंबर में जब उनका टेन्योर खत्म हो जाएगा तो ठीक 11 महीने बाद DGP R R Swain Jammu Kashmir police का यूनिफॉर्म उतारेंगे और किसी और रूप में, किसी एक नए रोल में जम्मू कश्मीर के लोगों की सेवा करते रहेंगे। लेकिन Nalin Prabhat कौन है जो DGP R R Swain को रिप्लेस करने जा रहे हैं? यानी एक वो शख्स जो corruption, nonsense, double agent, white collar terrorism, इन तमाम चीजों को टॉलरेट करने वाला नहीं, उसकी जगह अब जम्मू कश्मीर कौन आने जा रहा है? जम्मू कश्मीर में आने जा रहे हैं हिमाचल प्रदेश के रहने वाले Nalin Prabhat. लंबा समय और इनका परिवार पंजाब में रहा, उसके चलते इनके बारे में यह मशहूर है कि ये अपने काम करने के तरीके से, इनमें जो काम करने का जज्बा और जिस तरीके से काम ये करते हैं उसमें पंजाब झलकता है। 14 अगस्त 1968 को इनका जन्म हुआ। उन्नीस सौ बानवे में ये इंडियन पुलिस सर्विस में आए। सेंट स्टीफेंस कॉलेज से इन्होंने एमए ऑनर्स किया और 7 मेडल इन्हें मिले हैं, जिसमें police medal for gallantry, Parakram medal, police medal for distinguished services, police medal for meritorious services, आंतरिक सुरक्षा पदक, आंतरिक सुरक्षा पदक जम्मू कश्मीर को लेकर भी, और police special duty medal with bar Jammu Kashmir में सेवाएं देने के लिए ये 2 मेडल जो मिले हैं Nalin Prabhat को, ये केवल और केवल जम्मू कश्मीर में सेवाएं देने के लिए मिले हैं। उसके अलावा कमेंडेशन का जहां तक ताल्लुक है तो कमेंडेशन मेडल इन्हें आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री ने साल 2003 में दिया, डीजी आईटीबीपी ने साल 2005 में दिया, डीजी सीआरपीएफ ने 2007, 2008, 2009, 2014 में 2 बार और 2015 में 3 बार इनको कमेंडेशन मेडल मिला। और जम्मू कश्मीर के DGP ने भी साल 2008 और साल 2010 में Nalin Prabhat को DGP commendation medal दिया। जहां तक एप्रिसिएशन मेडल है, एप्रिसिएशन का ताल्लुक है, तो उसमें जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री ने 1 बार, DGP J&K ने 2 बार और special DG J&K zone 2 ने 2 बार। उसके अलावा जहां तक Nalin Prabhat के कैरियर का ताल्लुक है, जब Nalin Prabhat एज IPS Officer ने काम करना शुरू किया, पहली बड़ी ज़िम्मेदारी इनको आंध्र प्रदेश में करीमनगर के एसपी के तौर पर मिली। उसके बाद वरंगल के एसपी रहे, लेकिन उसके बाद इनको भेजा गया श्रीनगर। चौदह आईटीबीपी के कमांडेंट के तौर पर अक्टूबर 2004 से लेकर जून 2005 तक Nalin Prabhat जम्मू कश्मीर में रहे। उसके बाद 21 आईटीबी के कमांडेंट के तौर पर इन्हें सेवाएँ दी जून 2005 से लेकर नवंबर 2005 तक। और उसके बाद 16 आईटीबीपी के कमांडेंट के तौर पर लद्दाख चले गए Nalin Prabhat और वहाँ पर सेवाएँ दी नवंबर 2005 से लेकर दिसंबर 2006 तक। उसके बाद जब आतंकवाद अपनी चरम सीमा पर था और ज़बरदस्त परेशानी का शिकार पूरा जम्मू कश्मीर था, तो ये साउथ कश्मीर के operations, DIG south Kashmir operations CRPF के जनवरी 2007 से लेकर जनवरी 2010 तक रहे। और आपको याद होगा कि ये वो सारे साल हैं जिन सालों के बीच में अमरनाथ आंदोलन भी हुआ, उसके बाद आतंकवादी गतिविधियाँ भी बढ़ी, साल 2009 भी, 9 की डिस्टर्बेंसेस भी आपको अच्छे से याद होंगी। उस समय डीआईजी के तौर पर, सीआरपीएफ के डीआईजी के तौर पर साउथ कश्मीर ऑपरेशंस रेंज देख रहे थे Nalin Prabhat, जनवरी 2007 से लेकर जनवरी 2010 तक। उसके बाद डीआईजी चंडीगढ़ रेंज रहे ये सीआरपीएफ के जनवरी 2010 से लेकर मार्च 2010 तक। फिर उसके बाद बस्तर चले गए ऑपरेशंस रेंज में, वहाँ पर रहे मार्च से लेकर मई 2010 तक। फिर दोबारा चंडीगढ़ रेंज में इनको वापस भेजा गया मई 2010 से लेकर दिसंबर 2010 तक। लेकिन ऐसा लगा कि Nalin Prabhat को जैसे जम्मू कश्मीर दोबारा बुला रहा था, तो साल दो, 2010 में दिसंबर 2010 से लेकर जून 2012, ये वो पीरियड है जिस पीरियड में जम्मू कश्मीर में एक नया आतंकवाद जिसे सोशल मीडिया के जरिए लोगों तक पहुँचाया जा रहा था, जो जन्म ले रहा था और जो बढ़ रहा था, उस पीरियड में ऑपरेशंस, इंटेलिजेंस, उसके बाद intelligence training, J&K zone, Srinagar sector CRPF के ये डीआईजी रहे। ये दिसंबर 2010 से लेकर जून 2012 तक। उसके बाद महाराष्ट्र चले गए, वहाँ जून 2012 से लेकर अप्रैल 2013 तक, यानी मुश्किल से यूँ समझिए कि 10 महीने का टेन्योर इनका रहा। एएनओ महाराष्ट्र आईजी के तौर पर इन्होंने वहाँ पर काम किया। फिर वापस जम्मू कश्मीर आए और साल 2000 अप्रैल 2013 से इन्होंने IG Kashmir operation sector CRPF के तौर पर दोबारा से जम्मू कश्मीर में कामकाज संभाला। जहाँ तक आईटीबी के कमांडेंट के तौर पर तब भी वो जम्मू कश्मीर में रहे हैं, सीआरपीएफ के डीआईजी के तौर पर जम्मू कश्मीर में रहे हैं, सीआरपीएफ के कमांडेंट के तौर पर जम्मू कश्मीर में, आईटीबी के कमांडेंट के तौर पर जम्मू कश्मीर में रहे हैं। और उसके बाद सिर्फ इतना ही नहीं, बल्कि ये तो मैंने सिर्फ आपको ये बताया कि Nalin Prabhat का अगर मैक्सिमम टेन्योर आप देखेंगे जब से वो आईपीएस में आए, उसमें ज्यादातर वक्त आतंकवाद से लड़ते हुए उन्होंने जम्मू कश्मीर में गुजारा है। अभी Nalin Prabhat को एनएसजी का डायरेक्टर बनाया गया था, अपॉइंटमेंट्स कैबिनेट कमेटी ने इंटर कैडर डेपुटेशन किया था Nalin Prabhat का। डायरेक्टर जनरल थी एनएसजी के, आंध्र प्रदेश से Arunachal Pradesh, Goa, Mizoram union territory cadre में इनको तीन साल के लिए लाया गया है। और उसके फौरन बाद एक और ऑर्डर आया जिसमें यह कहा गया कि Nalin Prabhat फिलहाल तो जम्मू कश्मीर के स्पेशल डीजी के तौर पर अपना कार्यभार संभालेंगे, लेकिन बाद में आर आर स्वैन की रिटायरमेंट के बाद 30 सितंबर को वो जम्मू कश्मीर के DGP के तौर पर कामकाज संभालेंगे और DGP के तौर पर काम करना शुरू करेंगे। 14 अगस्त यानी कल ये ऑर्डर आया था और इसमें साफ तौर पर यह कहा गया था कि आंध्र प्रदेश कैडर के, हिमाचल प्रदेश के रहने वाले, पंजाब में इस समय जो रह रहे हैं, Nalin Prabhat अब जम्मू कश्मीर के नए DGP होंगे, लेकिन सितंबर 30 के बाद जब इस वक्त जो डीजी हैं आर आर स्वैन वो रिटायर होंगे। यह भी कहा गया है कि Nalin Prabhat को लेकर कि फौरन उन्हें रिलीव किया जाए तो, ताकि वो जम्मू कश्मीर में जाकर अपनी सेवाएं देना शुरू करें। प्रभात को लेकर जैसे मैंने आपको ऑलरेडी कहा कि ये एडिशनल डायरेक्टर जनरल सीआरपीएफ के तौर पर भी जम्मू कश्मीर में रहे और लंबा समय इन्होंने जम्मू कश्मीर में दिया है और जम्मू कश्मीर को लेकर इनकी जानकारी काफी। एक वीडियो भी इनका वायरल हो रहा है जिस वीडियो में ये कश्मीर में एक जगह है और वहां पर ये पत्रकारों से बात कर रहे हैं और आतंकवाद को लेकर इनकी क्या पॉलिसी रहेगी, क्या विजन रहेगा, वो कैटेगोरिकली और क्लियरली आपको उस वीडियो से पता चलेगा। इनको लेकर एक और चीज बड़ी प्रचलित है कि ये भी DGP आर आर स्वैन की तरह दफ्तर में बैठने का शौक कम रखते हैं और फील्ड में जाने में ज्यादा उत्सुक रहते हैं। यानी अगर कहीं ऑपरेशन चल रहा हो, बड़ा ऑपरेशन हो, तो फौरन आपको Nalin Prabhat वहां पर नजर आएंगे। और उसके अलावा कई फिदायीन अटैक्स जो घाटी में हुए, उन फिदायीन अटैकों के बाद आतंकियों को तलाश करने में और उनका खात्मा करने में इनका बड़ा रोल रहा है। Nalin Prabhat Jammu Kashmir के DGP बनेंगे ऐसी कोई खबर कहीं पर नहीं थी। सूत्रों के हवाले से खबर यह आ रही थी कि जम्मू कश्मीर में आईजीपी कश्मीर रहे विजय कुमार भी जम्मू कश्मीर के DGP बन सकते हैं। उसके अलावा राजेश कुमार यादव हैं, वो डीजी बन सकते हैं, उनकी संभावना भी थी। उसके अलावा यूं भी कहा जा रहा था कि एक पॉसिबिलिटी यह भी है कि आ, किसी एक ऑफिसर को जो दिल्ली कैडर, अगमुट कैडर का दिल्ली में हो, उसको जम्मू कश्मीर लाया जा सकता है, उसे DGP बनाया जा सकता है। स्पेशल डायरेक्टर आईबी महेश दीक्षित का नाम भी था कि वो भी जम्मू कश्मीर के नए DGP हो सकते हैं, लेकिन out of the box Delhi ने चुना एक ऐसे ऑफिसर को जिस ऑफिसर का एक्सपीरियंस जम्मू कश्मीर में इंसर्जेंसी को लड़ने को लड़ने को लेकर आ, काफी ज्यादा है और उस एक्सपीरियंस को ध्यान में रखते हुए और इस बात का ख्याल करते हुए कि पाकिस्तान ने जिन आतंकियों को इस बार जम्मू कश्मीर में एक्सपोर्ट किया है और जिनके खिलाफ इस वक्त लड़ाई लड़ी जा रही है, उन आतंकियों को लेकर अलग अलग तरह की खबरें जो है वो चल रही हैं। कोई कहा कह रहा है कि कमांडो ट्रेंड है, फलाना ट्रेंड है, ढमकाना ट्रेंड है, लेकिन अब ऐसा लगता है कि नई दिल्ली ने तय किया है कि काउंटर इंसर्जेंसी को लड़ने के लिए पुलिस जिस तरीके से इस वक्त टोस पर है, इसी तरीके से इसको कंटिन्यू रखा जाएगा और किसी तरह की कोई ढिलाई कहीं पर नहीं बरती जाएगी। हर फ्रंट पर यह लड़ाई लड़ी जाएगी। यह लड़ाई इंटेलिजेंस के फ्रंट पर भी लड़ी जाएगी और यह लड़ाई ग्राउंड पर भी लड़ी जाएगी, ऐसा लगता है। Nalin Prabhat के अपॉइंटमेंट से एक और चीज पता चला है, एक और चीज समझ में आ रही है कि वो जो आ, सरकार भी अगर जम्मू कश्मीर में आती है और वो अगर बातचीत और बाकी तमाम चीजों की तरफ इशारा करती है तो उसकी संभावनाएं भी लगभग ना के बराबर है, क्योंकि नलिन, Nalin Prabhat एक ऑपरेशनल आदमी है, यानी ऑपरेशंस में यकीन करने वाले आदमी है। और उसी जगह इस समय जो director general police R R Swain है, उनमें और Nalin Prabhat में अगर एक कंपैरेटिव एनालिसिस करना हो तो कंपैरेटिव एनालिसिस ये है कि जहां ऑपरेशंस पर आर आर स्वैन बहुत ज्यादा विश्वास करते हैं, मेटिकुलस ऑपरेशंस करने पर जोर देते हैं, वहीं पर इनमें खासियत यह कि इन्होंने एंटी करप्शन को लेकर जो अलम उठाया है, करप्शन को लेकर जो इन्होंने अभियान छेड़ा है, उस अभियान में आर आर स्वैन का यह साफ तौर पर मानना है कि करप्शन को किसी भी लेवल पर टॉलरेट नहीं किया जाना चाहिए, डबल एजेंट्स टॉलरेट नहीं किए जाने चाहिए, व्हाइट कॉलर टेररिज्म टॉलरेट नहीं किया जाना चाहिए और किसी ऐसी तरह का आतंकवाद जो आतंकवाद आगे चलकर कोई और शक्ल ले ले उसे बर्दाश्त नहीं किया जाना चाहिए। स्ट्रेटजी पर वो काम करते रहे और उसी के चलते बहुत सारे पॉलिसीज के अंदर जो बदलाव और जो तब्दीलियां आई हैं उसका क्रेडिट भी DGP आर आर स्वैन को जाएगा। लेकिन जहां उम्मीद और तवक्का ये थी कि शायद उनका टेन्योर एक साल एक्सटेंड किया जाएगा, शायद उन्हें और ज्यादा मौका दिया जाएगा, वहीं पर अब यह खबर आ रही है कि उन्हें कोई और ज्यादा इंपॉर्टेंट जिम्मेदारी जो है वो दी जा सकती है और जम्मू कश्मीर में जो उनका टेन्योर है वो 30 सितंबर DGP के तौर पर 30 सितंबर 2024 को खत्म होगा और हिमाचल प्रदेश में पैदा हुए एनएसजी के डायरेक्टर, जिन्हें इंटर कैडर डेपुटेशन पर आंध्र प्रदेश कैडर के IPS Officer Nalin Prabhat Jammu Kashmir के नए DGP होंगे। और यह भी मैं आपको बताऊं कि साल 2028 में जाकर इनकी रिटायरमेंट होगी। तो Nalin Prabhat के पास तीन साल का डेपुटेशन तो है, लेकिन अगर केंद्र सरकार चाहे तो वो लगातार चार साल जम्मू कश्मीर के DGP रह सकते हैं। और DGP दिलबाग सिंह और इससे पहले DGP कुलदीप हुड्डा के बाद एक लंबा टेन्योर Nalin Prabhat का जम्मू कश्मीर में हो सकता है।
Nalin Prabhat take over करेंगे 30 सितंबर को और मैंने बता भी दिया आपको तफसील उनकी कि क्या कुछ उनकी एक्सपर्टीज है और बहुत सारे लोगों के लिए सरप्राइज भी था क्योंकि वो सीआरपीएफ में जब काम कर रहे थे तो सीआरपीएफ का डीआईजी, सीआरपीएफ का आईजी, उसको लेकर लोगों की जानकारी बहुत कम होती है। ज्यादा जानकारी होती है कि आईपीएस में कौन कहां पर पोस्टेड है। लेकिन इन्होंने एक लंबा टेन्योर जम्मू कश्मीर को दिया है, आतंकवाद से लड़ाई लड़ी है। इसी एक्सपीरियंस को ध्यान में रखते हुए Nalin Prabhat को जम्मू कश्मीर का नया DGP बनाया गया है।